नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं CUET PATHSHALA, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। स्थान है काशी हिंदू विश्वविद्यालय। काशी हिंदू विश्वविद्यालय में भी ये वो स्थान है जहाँ से बहुत सारे बच्चे जो हैं सेल्फ स्टडी करके अपना स्वर्णिम भविष्य जो है बनाते हैं। मैं पिछले चार सालों में काशी हिंदू विश्वविद्यालय में बहुत सारे सीनियर्स के इंटरव्यू ले चुका हूँ और उनके इंटरव्यू में एक बात जो कॉमन रही है वो यही है कि उनके सिलेक्शन में सबसे बड़ा योगदान अगर किसी का है तो प्रोफेसर्स या टीचरों के बाद, वैसे उन्होंने उनका जिक्र किया नहीं है, सबसे ज़्यादा है तो वो है इस लाइब्रेरी का। बेसिकली काशी हिंदू विश्वविद्यालय की जो लाइब्रेरी है अभी इस साल पूरे इंडिया में फर्स्ट रैंक नॉमिनेट की गई है। हम लोग अगर ऑन पेपर ना भी बात करें, जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस कहता है वो यही कहता है कि काशी हिंदू विश्वविद्यालय में अगर मैं अपने एक्सपीरियंस बेसिस पे बताऊं कि सबसे अच्छी चीज़ क्या है तो वो है काशी हिंदू विश्वविद्यालय का ये सेंट्रल लाइब्रेरी और साइबर लाइब्रेरी। बेसिकली आज की वीडियो हम लोग ये नहीं बात करेंगे कि सेंट्रल लाइब्रेरी में क्या क्या है, साइबर लाइब्रेरी में क्या है। हम लोग बात करेंगे BHU के ऑलमोस्ट कई सारे फैसिलिटीज़ के बारे में जो एक मिडल और लोअर क्लास फैमिलीज हैं या भारत के जो भी विद्यार्थी हैं जो अट्रैक्ट करता है काशी विश्वविद्यालय में पढ़ने के लिए। तो इन तमाम चीज़ों पे हम लोग बात करेंगे। एक बात ध्यान देना, आपने यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोस देखे होंगे, बट मैं फिर भी आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग एक बार इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखो, क्योंकि मैं जो भी आपको आज बात बताने वाला हूँ वो एजुकेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से भी है, उसमें एक्सपीरियंसेस भी ऐड हैं, उसमें यहाँ के फैसिलिटीज़ भी ऐड हैं, और उसके बाद आपके करियर डेवलपमेंट में ये विश्वविद्यालय कितना बड़ा एक रोल आपके अदा करता है ये भी इसमें एडेड है। सो प्लीज़ बहुत सारे वीडियोज़ के साथ साथ आप इस वीडियो को ज़रूर देखें एक बार, क्योंकि बनाने वाला जो मैं आपको दिख रहा हूँ वो खुद यहाँ का छात्र हूँ और पिछले यहाँ से यूजी भी किया, अभी पीजी कर रहा हूँ, तो ऐसे में लगभग तीन चार साल का एक बढ़िया सा एक्सपीरियंस जो है वो आप तक आज शेयर होने वाला है। सो एक बार फिर से रिक्वेस्ट करूंगा, पर्सनली बोर नहीं करना चाहता, लेकिन मैं फिर से रिक्वेस्ट करूंगा क्योंकि जनरली लोग स्किप कर देते हैं, बात को सुनते नहीं है, समझते नहीं है। रिक्वेस्ट यही है कि आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि ये आपके फ्यूचर से जुड़ा हुआ है। गार्जियन इस वीडियो को देख रहे हैं तो वो भी इस वीडियो को देखें क्योंकि अपने बच्चों को यहाँ भेजना चाहते हैं, तो क्यों भेजना चाहिए, क्यों नहीं भेजना चाहिए, ये बात उन्हें पता होना चाहिए, ठीक है। और लड़कियां इस वीडियो को अगर देख रही हैं तो वो भी इस वीडियो को इसलिए देखें जिससे उन्हें पता चल सके कि एक लड़की के आने से उनके पीछे जो हज़ारों लड़कियां छूट जाती हैं उनको विश्वविद्यालय में क्यों आना चाहिए और क्यों नहीं आना चाहिए, इस पर भी बातें जरूर होनी चाहिए। सो प्लीज़ आप लोग पूरी कोशिश करो कि इस वीडियो को लास्ट तक देखो। तो आइए हम लोग फैसिलिटी पर सबसे पहले बात करते हैं एजुकेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से। आप लोगों ने देखा होगा कि हमने हम लोगों ने हाल ही में काशी विश्वविद्यालय के कई सारे धरने के वीडियोज आप तक पहुंचाए, जिसमें वीवॉक एक बहुत ट्रेंडिंग रहा कि वीवॉक के बच्चे जो हैं वो कैसे अपना करियर ख़राब कर रहे हैं यहाँ पे एडमिशन लेके। उसके साथ आप आईएमएस के कुछ कोर्सेज के धरने के वीडियोस देखे होंगे, आपने स्वयं मेरे भी वीडियोस देखे होंगे जो मैं अपने डिपार्टमेंट में धरना करके दिखाया कि हाँ मेरे यहाँ भी पढ़ाई नहीं होती है। तो कहीं ना कहीं माइंड में एक बात बैठ गई अब कि भाई क्या यहाँ सच में पढ़ाई नहीं होती है, क्योंकि कुछ रील्स भी वायरल हुए कि काशी विश्वविद्यालय में सब कुछ होता है, पढ़ाई नहीं होती है।
तो एजुकेशनल चीज़ों को कैसे रिफॉर्म करना है ये आपके बस की तो बात नहीं है। बेसिकली इसको रिफॉर्म करने के लिए एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेशन को आगे आना पड़ेगा, क्योंकि जो एजुकेशनल प्लेटफॉर्म BHU में अभी करंट में बना दिया गया है वो कहीं ना कहीं एक एक ऐसा बैकग्राउंड क्रिएट कर रहा है, एक ऐसा माइंडसेट क्रिएट कर रहा है यूथ में, फैमिलीज़ में, सोसाइटी में कि काशी विश्वविद्यालय पहले जैसा नहीं रहा। तो बेसिकली इस पर अब बात होनी चाहिए कि इसको पहले जैसे कैसे बनाया जा सकता है, क्या अभी भी उम्मीदें बनाई जा सकती हैं कि हाँ यहाँ आना चाहिए। देखो काशी विश्वविद्यालय में अगर पढ़ाई की बात करें तो वो आज भी बाकी के कॉलेजेस की कंपैरिजन में वो सही है, लेकिन क्या ये चीज़ें हमें संतुष्ट करती हैं? क्योंकि हम तो बड़े सपने लेकर आते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि हम लोग बारहवीं तक की जो पढ़ाई करते हैं उसमें टीचरों का एक बहुत बड़ा रोल होता है। जनरली हम लोग देखते हैं कि जब हम लोग बड़े हो जाते हैं और हम किसी विश्वविद्यालय में पढ़ने चले जाते हैं तो वहाँ पे सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर हमारे करियर की है, हमारे फ्यूचर की है, तो खुद के ऊपर है। हम इतना मेच्योर अपने आप को बना लेने, हमें हमें खुद को इतना मेच्योर बना लेना चाहिए जिससे कि अब आप जिस प्लेटफॉर्म पे जा रहे हो उस प्लेटफॉर्म की जो भी फैसिलिटीज़ हैं उसको खुद से कितना ज़्यादा यूटिलाइज कर सकते हो। भाई यही तो हो सकता है। अब आप कैसे अब एडमिनिस्ट्रेशन में घुस के तो उसको रिफॉर्म करने नहीं जा सकते क्योंकि वो हमारे बस की बात नहीं है। मैं कोशिश करूंगा कि मैं नेक्स्ट वीडियो एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर भी ले आऊं कि प्लीज़ आप जो मेंटेलिटी समाज में अब बन रही है इसको बदलने की कोशिश करिए, नहीं तो काशी विश्वविद्यालय में जो एक ड्रीम लेकर आते हैं वो ड्रीम ब्रेक हो जाएगा। तो एजुकेशनल जो मेरा एक आप लोगों से रिक्वेस्ट है एजुकेशनल अट्रैक्शन के लिए इस विश्वविद्यालय में वो यही है कि आप प्लीज़ उम्मीद ना छोड़ें। विश्वविद्यालय में अभी भी पॉजिटिव इमेज है, वो डिपेंड करता है कि जब आप आ रहे हो तो उसको उसे कैसे बिल्ड करते हो, ठीक है। दूसरा आता है यहाँ पे और एक्स्ट्रा फैसिलिटीज़ क्या है। यहाँ पे आपको देखो एक बहुत बड़ी फैसिलिटीज़ जो एक्स्ट्रा मिल जाता है वो है जैसे कि मेडिकल इशूज के, ठीक है, मेडिकल हेल्थ के। यहाँ पे हमें पर्सनली हेल्थ सेंटर मिलता है जहाँ पे हम लोग लाखों रुपए के, हज़ारों रुपए के फ्री मेडिकल चेकअप करा सकते हैं। बेसिकली हमें ये कोशिश करना है कि हमें बीमार नहीं होना है, लेकिन ठीक है प्राकृतिक बीमारियां आती रहती हैं, अगर आ जाती हैं तो विश्वविद्यालय प्रशासन आपके लिए इतनी फैसिलिटीज़ दे रहा है, हमारी सरकार इतनी फैसिलिटीज़ दे रही है कि आपको उसके पैसे नहीं पे करने हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दूसरा जो है वो है स्पोर्ट्स के बहुत सारी फैसिलिटीज़ है, बड़ा बड़ा ग्राउंड है, आप सुबह अपना जो भी स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट रखते हैं वो स्पोर्ट्स यहाँ पे आराम से खेल सकते हो। उसके लिए आप यहाँ पे क्लब वगैरह भी ज्वाइन कर सकते हो, स्पोर्ट्स ग्राउंड भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। इसी के साथ साथ यहाँ पे बहुत सारे फॉरेन लैंग्वेजेस के और योगा के डिप्लोमा कोर्सेज चलते हैं। जैसे आप किसी पर्टिकुलर कोर्स में आकर के पढ़ाई कर रहे हो तो ऐसा नहीं है कि आप उसी में पढ़ाई करते रहो, उसी के साथ साथ आप एक्स्ट्रा टाइम के अकॉर्डिंग फ्री टाइम को यूटिलाइज करने के लिए आप कुछ diploma and certificate course join कर लो, जो कि आपको जब यहाँ एडमिशन ले लोगे तो पता चलता रहेगा कि हाँ ये सर्टिफिकेट आया, ये ये डिप्लोमा कोर्सेज आया। अपने पैशन को भी फॉलो कर सकते हो। जैसे आपका किसी का म्यूजिक में इंटरेस्ट है तो आप म्यूजिक में डिप्लोमा सर्टिफिकेट कर सकते हो, आपका अगर डांसिंग में है तो आप डांसिंग में कर सकते हो, अगर आपको कोई इंस्ट्रूमेंट में है तो आप उसमें कर सकते हो, आपको फॉरेन लैंग्वेज का इंटरेस्ट है तो आप उसमें कर सकते हो। तो ये चीज़ें जो है वो यहाँ पर अवेलेबल है। स्विमिंग में अगर किसी को बहुत इंटरेस्ट है तो यहाँ पे स्विमिंग भी अवेलेबल है, किसी को जिम में जाना है तो यहाँ पे जिम भी अवेलेबल है। ये सब जो है एक नॉमिनल फी में बहुत ही ज़्यादा मतलब अवेलेबल है। ऐसा नहीं है कि बहुत हाई फी है, आप आराम से एक छोटी रकम अदा करके BHU को आप ये सब चीज़ें ज्वाइन कर सकते हो। हाँ, कुछ चीज़ें इसमें फ्री ऑफ कॉस्ट भी है, ठीक है। अब एक जो चीज़ें यहाँ पे हमारी मिडिल क्लास फैमिलीज और मिडिल लोअर क्लास फैमिलीज को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करती है वो है BHU की फ़ीस। देखो दोस्तों, होता क्या है कि आज के देश में हमारी जो शिक्षा व्यवस्था है वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। आप सभी को पता है कि इतनी सारी फैसिलिटीज़ के साथ अगर हम लोग कहीं भी एक प्राइवेट या डीम्ड या किसी भी स्टेट यूनिवर्सिटी में जाके पढ़ाई करते हैं तो मुझे लग रहा है उसकी फीस बहुत ज़्यादा हाई होगी। यहाँ तक भी हो सकता है कि हम लोग उस पैसे को पे ना कर सकें या फिर उस कोर्स को ही छोड़ दें। लेकिन BHU में एक खास बात यह है कि आप इस फी को बहुत ही आराम से पे कर सकते हो। मैं आपको एग्जांपल के तौर पर बता रहा हूँ, जैसे BHU के बीए में अगर आप एडमिशन लेते हो पच्चीस से तीन हज़ार रुपये में आराम से पूरे साल का फीस पे कर सकते हो। अगर मैं आपको बीकॉम का बताऊँ तो पाँच से छः हज़ार में पूरे साल का फीस पे कर सकते हो। आपको मैं अगर एग्रीकल्चर का बताऊँ तो पाँच से छः हज़ार में इतने लग्जरियस कोर्स की फीस आप पे कर सकते हो। बीएससी का बताऊं तो पाँच से छः हज़ार में इतने लग्जरियस कोर्स की पूरे साल की फीस पे कर सकते हो। यहाँ के हॉस्टल्स अगर आपको मिल जाते हैं तो मुश्किल से दस हज़ार रुपये में आप पूरा साल गुजार सकते हो। तो ये सब चीज़ें जो हैं वो कहीं ना कहीं बहुत सारे स्टूडेंट्स को अट्रैक्ट करती है BHU में। और मैं सच बता रहा हूँ, ये बात आज भी सच है कि BHU जो है वो एक बड़े लेवल पे लोगों को अट्रैक्ट करता है और बड़े स्टूडेंट्स का जो ड्रीम है वो कंप्लीट करता है, आज भी पूरा करता है। देखो बेसिकली होता है क्या है ना कि क-, क-, कई बार क्या होता है कि जो बड़े प्लेटफॉर्म्स होते हैं, जो एजुके-, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट होते हैं, उनका जो पीआर एजेंसी है ना उतना अच्छे से काम नहीं करता है कि उनकी अच्छी चीज़ों को लोगों के बीच में पहुंचाई जाए। देखो बेसिकली अच्छी चीज़ें क्यों पहुंचाई जानी चाहिए, वो इसलिए पहुंचाई जानी चाहिए जिससे कि, क्योंकि अच्छी चीज़ों को देख के क्या होता है, लोग मोटिवेट भी तो होता है। जैसे मैं बोलूँ इसी बिल्डिंग से, इसी पुस्तकालय से एक भैया पढ़, पढ़ के वो, सी ए पी एफ में फर्स्ट रैंक लाते हैं, सचिन भैया, आप उनका वीडियो लिंक में डाल दूंगा, देख लेना, मैंने इंटरव्यू लिया। भाई सी ए पी एफ में जो कि यूपीएससी कराता है, पूरे इंडिया में फर्स्ट रैंक लाना कितनी बड़ी बात है। इतना ही नहीं, हमारे यहाँ यूपी में जो, अ, टीजीटी पीजीटी के क्लासेज होती है, मतलब जो, अ, उसकी वैकेंसी जाती है, उसमें काशी विश्वविद्यालय के जो सब्जेक्ट्स वाइज भैया लोग अपना एग्जाम देते हैं, उसमें सबसे ज़्यादा सिलेक्शन आज भी BHU का है। आज भी उसमें कई सारे रैंक जो हैं, टॉप रैंक है, वो BHU देता है। इतना ही नहीं, जब भी नेट और जेआरएफ के जो एग्जाम्स होते हैं, जब उसका रिजल्ट आता है तो आप बस यहाँ के एफबी पेजेस चेक करो, ऑलमोस्ट यहाँ के डिपार्टमेंट फैकल्टी के ऐसे बहुत सारे लोग हैं, ऐसे बहुत सारे भैया लोग हैं, भैया लोग हैं या आपके सीनियर और जूनियर्स हैं जो कि बहुत बढ़िया रिजल्ट लेकर आते हैं। तो आपको बेसिकली बुरी चीज़ों को तो देखना है, ठीक है, आप देख रहे हो चीज़ें हमें दिखाई दे रही हैं क्योंकि मैं अपने प्लेटफॉर्म पर ही ले आता हूँ, लेकिन आपको अच्छी चीज़ें के, अ, को भी देखना है, उससे मोटिवेट हो, मोटिवेट होना है। वो चीज़ें आपको इंस्पायर करनी चाहिए कि बेसिकली आज भी विश्वविद्यालय में वो चीज़ें हैं जो आपको मिलेंगी और आप उसको यूटिलाइज करके अपना जो स्वर्णिम भविष्य, अपना जो गोल्डन फ्यूचर है वो अपने कंट्री के सेवा में लगा सकते हो और अपना भविष्य बना सकते हो, अपनी फैमिली को आगे ले जा सकते हो, अपने पा-, मम्मी पापा को कुछ दे सकते हो। तो ये वीडियो मैं इसलिए शूट करने लगा, मुझे ऐसा लगा कि भाई आ, मैंने अभी हाल ही में कई सारे धरने के वीडियोस डाल दिए, तो आप कहीं ना कहीं अपने आप को ऐसा ना समझो कि यार विश्वविद्यालय तो बहुत बुरे स्तर पर जा रहा है, क्योंकि विश्वविद्यालय बनाने के लिए हमारा भी रोल बहुत बड़ा है ना उसमें।
आप आते हो इसी ग्राउंड में कई सारे लोग बड़े बस चिल करके चले जाते हैं, मस्ती करके चले जाते हैं। ये आप पे डिपेंड करता है ना कि आप जब इस विद्यालय में आ रहे हो। बस अब मैं आपको एक ऑनेस्टली बात बताता हूँ, जब हम लोग हॉस्टल में थे, जब हम लोगों ने फ्रेशर्स मीटिंग करा था यूजी में, तो जब हम लोग सीनियर्स थे और हम लोग यूजी के जब फ्रेशर्स मीटिंग करा था, वहाँ पे हम लोग जब पूछ रहे थे कि भाई आपका एम क्या है, ऑलमोस्ट 90% बच्चों के एक ही आंसर हमें यूपीएससी करना है। अगर मैं उन्हीं बच्चों के अगर आज फिर से इंटरव्यू लूँ तो वो ये कभी नहीं कहेंगे उन्हें यूपीएससी करना है। ऐसा नहीं है कि वो यूपीएससी का BHU ने BHU ने आके आपको बोला क्या यूपीएससी छोड़ दो या आप प्रिपरेशन मत करो। बेसिकली ऐसा क्यों हुआ? ये इसलिए हुआ भाई क्योंकि आपने खुद अपनी चीज़ों को डाइल्यूट करा। आपका जो कॉन्सेंट्रेशन था, आपका जो मोटिवेशन था, उसको आपने पाँच छः महीने में डाइल्यूट कर लिया। आप डिस्ट्रैक्ट हो गए, आप डीरेल हो गए, जिसकी वजह से आप अपने एम को भी छोड़ दिए और जिसकी वजह से आप अपनी पढ़ाई में इतने कॉन्सेंट्रेट नहीं रहे और आपने अपने एम को बदलना बदलना सही समझा या फिर बदल ही दिया। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि आप जब इस गेट में आते हो, बड़े से गेट में आते हो, जब इस विद्यालय के पहली बार इस गेट में घुसते हो और जब आपका ये कॉन्शियस माइंड जिस थॉट को लेकर आता है, जिस जिस एम को लेकर आता है, क्या वो कॉन्शियस माइंड आपके निकलने तक बरकरार है? क्या जिस चीज़ को लेकर आए थे उस चीज़ों के लिए पैशनेटेड आज भी रह गए आप? चीज़ें होती क्या है ना कि आप लोग भूल जाते हो, क्योंकि होता है ना जो चीज़ें मिल जाती है उसकी कदर नहीं करते हो। तो बेसिकली ये जो कमर न्यू कॉमर्स हैं, जो बच्चे आने वाले हैं, उनसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि भाई ये विश्वविद्यालय आपको वो हर चीज़ देता है जो आपके जीवन को बना सकता है। बस मैं सौ का सीधा यही कहना चाहता हूं कि विश्वविद्यालय आपको वो हर चीज़ देता है जो आपके जीवन को बना सकता है। बस आपको यूटिलाइज करना है प्रॉपर वे में, उसको मैनेज करना है according to the time, according to the day. आप देख लो आपका जीवन संवर जाएगा, बन जाएगा। आपको अपना जीवन बनाने के लिए बस पता है क्या चाहिए होता है, एक कोना चाहिए होता है, आपको एक रूम चाहिए, उसमें एक सेटअप चाहिए, एक टेबल, एक चेयर और सोने के लिए एक आपको बेड चाहिए, दो टाइम का भोजन चाहिए और पढ़ने के लिए लाइब्रेरी चाहिए और डिग्री के लिए विश्वविद्यालय चाहिए। अगर आप इस छोटे से चीज़ों को अगर अपने माइंड में बैठा लेते हो तो मैं सच बता रहा हूँ, आने के बाद चार से पाँच साल में आप अपने जीवन को किसी अच्छे प्लेटफॉर्म पे पाओगे, आपका जीवन सबरा नजर आएगा। आप अपने फैमिली को जो चीज़ देना चाहते हो वो किसी भी टाइम कितनी बड़ी कीमत चुका के देनी पड़े आप उसको दे पाओगे, क्योंकि वो चीज़ें आपके पास होंगी, वो आपके पास गट्स होगा, वो आपके पास फैसिलिटीज़ होंगी बेसिकली। तो मैं आ, बस इतना जानना चाहता हूँ कि क्या हर बार मैं प्रॉमिस लेता हूँ, तो आप मुझे प्रॉमिस करिए कि क्या आप इस विश्वविद्यालय में जब आ रहे हो, अब आने वाले हो, तो ये जो एक माइंडसेट लेके आ रहे हो कि हाँ हम सच में ही कुछ सालों में यूपीएससी कर लेंगे, सीएपीएफ कर लेंगे, या किस कहीं पे आप नेट जेआरएफ की प्रिपरेशन कर, करोगे वो क्वालिफाई कर लोगे, या जो भी आपको डिफेंस में जाना है या किसी कॉर्पोरेट सेक्टर में जाना है, जिस भी एम को लेके आ रहे हो, तो क्या वो एम आप बरकरार रखने वाले हो? अगर आप बरकरार रखने वाले हो तो आप मुझे प्रॉमिस करो इस वीडियो में, और तीन साल बाद इसी वीडियो में आना और कमेंट पढ़ना कि आपने जो रिप्लाई करे हैं, आपने जो कमेंट करा है वो कितना एज it is follow हो रहा है, कितना एज it is follow हो रहा है। मेरे फर्स्ट बैच के जो बच्चे हैं, आ, उनके मीटअप भी मैंने किया हुआ है, उनसे टॉक भी किया हुआ है, तो उसमें लगभग बारह पंद्रह परसेंट बच्चे मुझे ऐसे मिले हैं जो अपने एम को लेके आज भी उतने ही कॉन्शियस हैं। कुछ ने क्वालिफाई भी करा, छोटे मोटे एम भी क्वालिफाई करा। बेसिकली अब उस पर्टिकुलर उस एम या उस जॉब पे रह के अब आगे वो यूपीएससी को फोकस कर रहे हैं। मेरे कुछ ऐसे बैच के दोस्त हैं जो मेरे साथ पढ़ रहे थे, उन्होंने ये डिसाइड करा कि हाँ यूजी के बाद अब मुझे दिल्ली चले जाना है।
वो भी बहुत कॉन्शियस हैं कि हाँ मुझे अब यूपीएससी करना है, और वो आज भी अपनी चीज़ों को लेके बहुत ज़्यादा स्मूथली रन कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, आपसे एक प्रॉमिस है, आप लेना चाहूँगा इस वीडियो में आप कमेंट करें कि आपको बी आप आपके लिए BHU कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बेसिकली जो आपके एम है उसको लेकर आप कितना कॉन्शियस हो और जिस एम से आप इस विद्यालय में आ रहे हो वो क्या बरकरार रहने वाला है। आप प्रॉमिस करिए और आप कमेंट करिए और हम लोग 3 साल बाद इस कमेंट्स को फिर से पढ़ेंगे और जज करेंगे लेवल अपना कि हम लोग कितने पानी में। मुस्कुराते रहे, बहुत सारी शुभकामनाएं, ऐसे वीडियोस देखते रहें। अभी काउंसलिंग का टाइम चल रहा है, आपको पता होना चाहिए कि हम लोग हर एक official and unofficial cut off की वीडियोस कवर कर रहे हैं। So please do like and do subscribe this and like this video. मुस्कुराते रहें। और हाँ, जी भर के इस विश्वविद्यालय के इस पुस्तकालय को देख लीजिए, मेरा एक फेवरेट प्लेस है। मैं यही कहता हूँ कि विश्वविद्यालय का धड़कन अगर कोई है तो यही है, ठीक है, क्योंकि यहाँ से कुछ ही दूर पे महादेव भी बसते हैं भाई। ओके, ऑल द बेस्ट, मुस्कुराते रहें।